दोस्तों, आप लोग जानते ही हैं AITT के जो आप लोगों के लिए नोटिस आए हैं, जिसमें बताया गया है कि जो आप लोगों का एग्ज़ाम पैटर्न है उसे रिफॉर्म कर दिया गया है। मैं उस पर आप लोगों को प्रॉपर क्लैरिफिकेशन दे चुका हूँ 2021 में भी, क्योंकि नोटिस हम लोगों के पास पहले ही आ गए थे और हमने आप लोगों को ये भी बताया था कि ये नोटिस बिल्कुल ट्रू है और आगे चल के आपको ऑफिशियल साइट पर भी मिल जाएंगे। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे channel online and offline Gyan में। टोटल आप लोगों को यहाँ पर चार नोटिस दिख रहे होंगे, लेकिन चार में से एक जो नोटिस है वो डुप्लीकेट है, तो तीन नोटिस आप लोगों के सामने है। तो इस लिंक पे आप लोग क्लिक करेंगे तो आपके सामने तीन नोटिस आ जाएंगे। इस ऑफिशियल साइट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा ताकि आपको कहीं भटकना ना पड़े। एक वीडियो भी इस पर ऑलरेडी बना रखी है तो उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। मेरे पास जो है, जो मैंने प्रीवियस वीडियो बनाई थी ना आप लोगों के लिए परसों, बहुत क्वेश्चन आए मेरे पास, सर जी अब हमें पता नहीं चल पा रहा है कि ये जो अप्रेंटिस अब हमारी होगी या फिर जो हम कंप्लीट करके बैठे हैं, हमारा 2022 में एग्ज़ाम होगा AITT का प्रैक्टिकल वाला, तो हमारी वैल्यू तो ख़त्म नहीं हो जाएगी। तो भैया ये जो मेरा मेन मोटिव है ना वो यही है, ताकि आप लोगों को ऐसा ना लगे जो बच्चे बैठे हुए थे ITI वाले सोच कर कि हमें अप्रेंटिस करने की, अब अप्रेंटिस करने का कोई फ़ायदा नहीं है। तो मैं इस पॉइंट को ज़रूर क्लियर करूंगा, लेकिन उससे पहले कुछ मेन मेन पॉइंट है वो मैं आप लोगों को क्लियर कर देता हूं जो मेरे पास क्वेश्चन आ रहे हैं। तो पहले सबसे पहले तो ये जो है आप ये वाला नोटिस देखो, इस पर मैं जो है आप लोगों को 2021 के एंड में भी क्लैरिटी दे चुका हूँ और मैंने आपको 2022 में भी वीडियो बना के दे दी। ये नोटिस हम लोगों के पास पहले ही आ गया था और इस नोटिस के ऊपर हमने जो वीडियो आप लोगों के लिए बनाई थी वो बिल्कुल ट्रू ही समझे, क्योंकि हमारे पास जो पहले आया था डिफरेंट डिफरेंट सोर्सेज से आया था और मैंने आपको बता दिया था ये रियल न्यूज़ है, कोई फेक नहीं है। गारंटी की ऑफिशियल न्यूज़ आप लोगों को थोड़े समय बाद मिल जाएगी। तो वही हुआ, आप लोगों को लगभग एक महीने बाद ये न्यूज़ जो है ऑफिशियल साइट पे मिल गई। तो यही सब चीज़ मैंने आप लोगों को बताई थी। ये डिट्टो नोटिस था, सब कुछ जो इसमें गिवन है वही दे रखा है। अब आगे मैं बढ़ूँ, मैं कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप लोगों के ले चुका हूँ जो कमेंट बॉक्स से मैंने पिक किए हैं। तो सबसे पहले वो यही है कि जो बच्चे 111 में फ़ेल हो जाते हैं गलती से, वैसे भगवान ना करे कि वो फ़ेल हो, लेकिन AITT 111 exam में फ़ेल हो जाते हैं तो उनका क्या होगा। देखो भाई, आपने बैक नाम सुना होगा, कंपार्टमेंट नाम सुना होगा, तो एक तरीके की वही समझो, आप लोगों को नॉन IT के साथ बिठाया जाएगा और फिर आपकी परीक्षा होगी ट्रेड थ्योरी वाली, क्योंकि आप लोग फेल हुए हैं जो आप लोगों का एग्ज़ाम था प्रीवियस वाला, उसमें आप नए पैटर्न के बेस पे नहीं हुए, ठीक है। तो ये पॉइंट क्लियर रखना। बाकी डिपार्टमेंट पे मैंने इसके लिए आरटीआई डाल दिया, देखते हैं क्या क्वेश्चन का जवाब आता है, मैं आप लोगों को ज़रूर उसका क्लैरिफिकेशन दूंगा। दूसरा मेरे पास क्वेश्चन आता है, सर जी हमने 2021 के एंड में अप्रेंटिस कंप्लीट करी है, हमने सर जी जो है अक्टूबर में किया, हमने नवंबर में किया, हमने दिसंबर में किया, इससे पहले किया है, लेकिन जो हमारी AITT परीक्षा है ना, हम उसके लिए एलिजिबल नहीं थे 111 में। तो आप खुशनसीब हो कि आप लोग एलिजिबल नहीं थे, क्योंकि आप लोगों को उसी क्राइटेरिया में डाला जाएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए अब जो है यहाँ पर अप्रेंटिस परीक्षा नहीं होगी। अगर आपने ITI के बेस पे अप्रेंटिस में एडमिशन लिया था। अब मेरी बात को ध्यान से सुनना, जो बच्चे ITI वाले हैं, मैं ये जो नोटिस है मेन पर्पस यही है, जो बच्चे ITI वाले और इन्होंने थ्योरी पढ़ी है ITI के टाइम पर, तो इन बच्चों का खाली प्रैक्टिकल होगा, प्रैक्टिकल होगा और प्रैक्टिकल होने के बाद ही इनको AITT का सर्टिफिकेट दे दिया जाएगा, मतलब जिसके लिए ये लोग नौकरी के लिए अप्लाई कर पाएंगे। तो ये काम हो गया आपका। तो जो पहले आप लोगों का थ्योरी वाला पार्ट होता था, यानी AITT का एग्ज़ाम होता था थ्योरी वाला, वो आप लोगों का नहीं होगा। ये पैटर्न जो है ये उनका है जिनका ITI के बाद अप्रेंटिस होती है। लेकिन वो बच्चे जो नॉन ITI के बेस पर, मेरी बात को ध्यान से सुनो, वो बच्चे जो नॉन ITI के बेस पे, नॉन ITI मतलब दसवीं के बेस पे, आठवीं के बेस पे, बारहवीं के बेस पे अप्रेंटिस करते हैं, उनका वही सिलसिला चलेगा जो पहले से चलता आ रहा है। यानी आप लोगों का ट्रेड थ्योरी का भी एग्ज़ाम होगा, आपका प्रैक्टिकल भी होगा। ठीक है, ये पॉइंट आप लोगों का क्लियर हो गया अच्छे से। अब मेरे पास जो भैया मेन क्वेश्चन आ रहा है, ये क्वेश्चन के जवाब तो मैंने दे दिए क्योंकि ये भी कॉमन क्वेश्चन थे। अब जो मेरे पास मेन क्वेश्चन आ रहा है वो ये आ रहा है, सर जी अब 2022 में अप्रेंटिस करने का कोई फ़ायदा है क्या? वैल्यू सेम रहेगी जो पहले थी? देखो भाई, आप लोगों को मैं ये बता दूं, वैल्यू आप लोगों की सेम ही रहेगी, वैल्यू में कोई चेंज नहीं होगा। बस बच्चों के माइंड में एक जो क्वेश्चन आ जाता है जब कुछ जो कुछ अलग से डिसीजन लेता है ना डिपार्टमेंट, तब तो पहले जो आप लोग नौकरी के लिए अप्लाई करते थे, जो 20% कोटा मिलता था, वो आप लोगों का सेम ही रहेगा। बस फ़र्क इतना है कि जो AITT का सर्टिफिकेट पहले आप लोगों को AITT theory का एग्ज़ाम देने के बाद मिलता था, अब आप लोगों को वो प्रैक्टिकल एग्ज़ाम देने के बाद मिल जाएगा। ठीक है, तो अब देखते हैं, वैसे तो कोई चेंज होना नहीं चाहिए, लेकिन अगर कोई भी ज़ीरो पॉइंट ज़ीरो वन परसेंट भी कोई चेंज होता तो मैं उसकी इन्फॉर्मेशन आपको ज़रूर दूंगा। ठीक है, तो वैल्यू में कोई कन्वर्जन नहीं हुआ है, वैल्यू जैसी थी वही रहेगी आप लोगों की, क्योंकि बहुत सारे बच्चे मूड बना के बैठ गए कि अब हम अप्रेंटिस नहीं करेंगे, अब मन नहीं है अप्रेंटिस करने का क्योंकि वैल्यू ही ख़त्म हो गई। तो भाई वैल्यू आप लोगों की बिल्कुल ख़त्म नहीं हुई, डिपार्टमेंट जैसे आप लोगों को पहले ट्रीट कर रहा था वैसे ही इस बार ट्रीट करेगा, तो उसकी आप चिंता मत करो, जैसा पहले था वैसे ही होगा। बस एक एग्ज़ाम में रिफॉर्म हुआ है, एग्ज़ाम को जो है, एग्ज़ाम का जो पैटर्न था उसमें वो भी ITI वाले बच्चों के लिए, सबके लिए नहीं हुआ। ठीक है, एक इम्पोर्टेंट चीज़ मुझे और आप लोगों को बतानी है दोबारा, मैं पहले भी बता चुका हूँ, जो क्वेश्चन कर रहे हैं बच्चे क्योंकि परेशान है वो बच्चे, जो बच्चे अप्रेंट जो अपनी अप्रेंटिस कंप्लीट कर चुके हैं, चाहे उन्होंने अगस्त में की हो, जो एग्ज़ाम हुए थे ना, जो जो दो, एक सौ ग्यारह में एग्ज़ाम हुए थे, एक सौ ग्यारह में, जो बच्चा इसके लिए एलिजिबल नहीं था ड्यू टू एनी रीज़न, उसकी अप्रेंटिस कंप्लीट नहीं हुई थी टाइम पर, या फिर उसका जो है कुछ और अलग क्राइटेरिया था, कुछ भी क्राइटेरिया था, या उसकी अप्रेंटिस चल रही थी, या उसने एक दिन पहले अप्रेंटिस कंप्लीट की थी, तो वो बच्चे यहाँ पर 2022 में ही फॉल होंगे और वो उसी क्राइटेरिया में आएंगे जो इसमें ये नोटिस दे रखा। ठीक है, आप मेरी बातें ध्यान से समझ गए होंगे। I hope कि अब आप लोगों के माइंड में कोई जो है सवाल नहीं आएगा। वैल्यू में कोई चेंज नहीं हुआ है भैया, वैल्यू औकात आप लोगों की या मेरी, अगर मैं भी करता हूँ तो मेरी औकात, वर्ड अलग यूज़ कर रहा हूँ बट यही वर्ड होता है, आ, हम लोगों की वैल्यू सेम ही रहेगी। ठीक है, तो ऐसा मत समझो कि आप लोग पहले जो है यहाँ पर जो एग्ज़ाम देते तो उससे आपको बहुत बड़ा बेनिफिट मिलता था, तो ऐसा कुछ नहीं है। जैसा पहले मिलता था वैसे ही आपको अब मिलेगा। बस जो सर्टिफिकेट आप लोगों को मोड था वो आप लोगों को डिफरेंट तरीके से असाइन होगा। ठीक है, तो ये फ़र्क हुआ है। और एक रिफॉर्म यही हुआ है कि डिपार्टमेंट को पूरे इंस्ट्रक्शन दे दिए हैं कि आप लोग बच्चों का एग्ज़ाम जो है, जो ईयर एंड होता है, मतलब अप्रेंटिस का जो ईयर एंड होता है, मतलब ख़त्म होती है जब अप्रेंटिस, उसके लास्ट जो है महीने में आप लास्ट वीक में करवा लो तो ज़्यादा बेटर रहेगा। तो यही है, आप लोग यार ऐसा मत समझो कि वैल्यू आप लोगों की ख़त्म हो गई। देखो मैं एक चीज़ और बताता हूँ आप लोगों को पर्सनली, मैं यूट्यूब पे वीडियोस बनाता था, आज से चार साल पहले मेरे वन मिलियन टू मिलियन व्यूज़ भी आते थे। मैं ITI फील्ड में क्यों घुसा? क्योंकि मुझे लगा कि यार ITI वाले बच्चों का कोई साथ देने वाला नहीं है। मैंने अपनी पूरी मेहनत करी और जो है आप लोगों के लिए जो है ITI फील्ड में आया। रीज़न यही था क्योंकि आप लोग बहुत क्वेश्चन करते थे ITI से रिलेटेड, तो मैंने सोचा नहीं यार इनका साथ देने के लिए कोई नहीं है। तो देखो, जब मैं आप लोगों के लिए इतनी बड़ी, इतना जो है व्यूअरशिप या पैसा छोड़ के आ गया, तो आप लोग जो उस चीज़ को समझो कि कुछ ना कुछ स्कोप है आप लोगों का, और कोई बंदा आप लोगों के लिए बैठा हुआ है आप लोगों को सपोर्ट करने के लिए। मेरा थोड़ा सा इशू चल रहा है बजट का, वरना ना मैं डिजिटल बोर्ड ले लूँ और डिजिटल बोर्ड पे आप लोगों के लिए मैं इंग्लिश की क्लासेस चलवाऊँ, ITI टीचर को हायर करके मैं ITI की क्लासेस चलवाऊँ। मेरा बजट का थोड़ा प्रॉब्लम हो रहा है एक्चुअली, मेरे जो है लोन का इशू चल रहा है। अदरवाइज़ मैं आप लोगों की स्किल पे इतना काम करता कि आप लोगों को मैं कहीं ना कहीं सेट कर ही देता। वैसे मैंने बहुत बच्चों को सेट किया है, लेकिन फ्यूचर प्लान मेरे कुछ और है। मैं कुछ अपना ही इंस्टीट्यूट खोलना चाहता हूँ ITI वाले बच्चों के लिए, तो वो मैं करूँगा, बट मेरा थोड़ा बजट का इशू है, वो थोड़ा रिजॉल्व हो जाए फिर मैं करता हूँ आपके लिए कुछ। ठीक है, तो आप लोग ITI को यार बुरा मत समझो, ITI के बहुत बेनिफिट है, आप लोगों ने देख ही लिया 2022 में आप लोगों के लिए कितनी अपॉर्चुनिटी निकल रही है। अप्रेंटिस की भी जो है वैल्यू है जैसे पहले थी, और ITI की वैल्यू आशा करता हूँ मैं जो है सरकार से गुहार लगाऊंगा, अभी देखना थोड़े समय बाद जब डिजिटल बोर्ड ले लूँगा, गुहार लगाऊँगा कि ITI वाले बच्चों के लिए कुछ रिफॉर्म्स किए जाएँ और ट्विटर पे हम लोग जो है ट्रेंड भी करेंगे ताकि जो है सरकार या जो एम एच डी है इसे इग्नोर ना करे, जो मिनिस्ट्री ऑफ जो स्किल है इसे इग्नोर ना करे और आप लोगों की बातों को सुने। ठीक है, बाकी जो लास्ट आप लोगों को पता ही है कि इंसिडेंट और हुआ था, यहाँ पर 25 तारीख को आप लोगों का जनवरी में अप्रेंटिस मेला लगने वाला था। बड़ी ही शातिर तरीके से ना इन्होंने एक नोटिस गायब कर दिया यहाँ से। अब जब इन्होंने ये पब्लिश किया तो इनका मोटिव वहाँ पर जो है पूरा चेंज हो गया। इन्होंने जो है वो 25 तारीख वाला नोटिस गायब कर दिया जो अप्रेंटिस मेला लगने वाला था। इनको बताना चाहिए था कि हम लोग कोविड की वजह से उस नोटिस को हटा रहे हैं, इन्होंने कुछ इंस्ट्रक्शन नहीं दिए, बिना पूछे नोटिस हटा दिया। बच्चों को इतना बेवकूफ़ समझते हैं, आप लोगों को पता ही है, बट हम देखो कुछ नहीं कर सकते अपनी साइड से। हमारा काम आवाज़ उठाना है और आप लोगों को सक्सेस बनाना है। बस मैं तो देखो अपनी साइड से लगा ही हुआ हूँ, जितना हो पाएगा, जितनी गले में जान है, जितनी शरीर में जान है, उतनी आप लोगों के लिए मैं जो है आवाज़ लगाता रहूँगा और उठाता रहूँगा। और आप लोगों के जो जो मुद्दे हैं प्लीज़ वो भी मुझे बता दिया करो टाइम टू टाइम, ताकि उस पर भी जो है मैं कंसर्न रेस कर सकूँ और आप लोगों से डिपार्टमेंट को ईमेल करवा सकूँ। धन्यवाद, कीप इन टच, जुड़े रहिए। I hope अब आप लोगों को पता चल गया होगा कि अप्रेंटिस की वैल्यू में किसी प्रकार की कमी नहीं आई है। ठीक है, जैसा पहले था वैसे ही रहेगा। अप्रेंटिस जिसका मन था वो करो और जिसका मन कुछ और करने का था भैया वो कुछ और करो। धन्यवाद।